हेलो एवरीवन, तो आज हम इस वीडियो के माध्यम से gujaratboard का हिंदी, जो कि क्लास इलेवेंथ का है, इसके चैप्टर एट पंचलाइट, जिसे लिखा है फणीश्वर नाथ रेणु ने, इसके पार्ट वन को हमने पढ़ा था। इस वीडियो के माध्यम से हम इसके पार्ट टू में बचे हुए हिस्सों को करने वाले हैं। पार्ट वन में हमने पढ़ा था कि किस प्रकार से इतने महीनों से जो पैसे जमा किए हैं उसके टोली के सरदार, दीवान सभी कोई जाकर उसका उन पैसों से पेट्रोमैक्स लेकर आते हैं, पंच लाइट लेकर आते हैं। और इस चीज़ के लिए, इस सामान लाने के लिए वहाँ के जो गांव के लोग हैं वो लोग बहुत ही खुश हो जाते हैं। शाम के समय पूजा रखी जाती है, कीर्तन के लिए मंडली बुलाए जाते हैं। जब ये सारे कार्य होते हैं तो अब लास्ट में ये प्रश्न उठता है कि अब इसे जलाए कौन? क्यों? क्योंकि इस पेट्रोमैक्स को जलाना, पंच लाइट को जलाना गांव में से कोई भी इंसान नहीं जानता था। दूसरे गांव में भी लोग पंच लाइट का उपयोग करते हैं, लेकिन यहाँ के लोग दूसरे गांव से किसी भी व्यक्ति को बुलाकर पंच लाइट जलवाना या उसे बालना या बलवाना नहीं चाहते थे, उसे जलवाना नहीं चाहते थे। क्यों? क्योंकि ये उनकी इज्जत का सवाल था। दूसरे गांव वाले व्यक्ति बोलते, एक तो आपको जलाना आता नहीं है और आप पंचलाइट लेकर आए हो, तो इनसे उनका मजाक उड़ता। इसीलिए इन्होंने कहा इससे अच्छा तो है कि पंचलाइट भले पड़ा पड़ा रहे, लेकिन इसे जलाने की कोई ज़रूरत नहीं है, दूसरे गांव से तो कोई व्यक्ति हम बुलाएंगे नहीं। तो इसके बाद की क्या स्टोरी है, कौन इस पेट्रोमैक्स को जलाता है, पंचलाइट को जलाता है, आइए इसे हम देखते हैं। सब किए कराए पर पानी फिर गया, फिर रहा था। सरदार, दीवान और छड़ीदार के मुंह में बोली नहीं, पंचों के चेहरे उतर गए थे। किसी ने दबी हुई आवाज़ में कहा, कल कब्जे वाली चीज़ का नखरा बहुत बड़ा होता है। मतलब जिस चीज़ के बारे में आप बहुत ही उत्साहित हो रहे हैं उस चीज़ को लाने में, करने में, लेकिन उस चीज़ के बारे में आपको नॉलेज नहीं हो तो ये बहुत ही बाद में भयानक रिजल्ट लाता है या परिणाम लाता है।
तो नेक्स्ट, अब सब लोग इसी बात की चिंता कर रहे हैं कि इसे जलाए कौन। एक नवा एक नौजवान ने आकर सूचना दी, राजपूत टोली के लोग हंसते हंसते पागल हो रहे हैं। कहते हैं कान पकड़कर पंचलाइट पांच बार उठो बैठो तुरंत जलने लगेगा। अब एक नौजवान वहाँ के गांव का ही है, वो आकर अपने गांव में सूचना देता है, बताता है कि राजपूतों की टोली, उनका जो ग्रुप है, वो लोग हंस रहे हैं इस बात पे कि यहाँ पंचलाइट जलाना किसी को आता नहीं है, और कह रहे हैं, मजाक उड़ा रहे हैं क्या कि कान पकड़कर पांच बार उठक बैठक करो तो ये पंचलाइट जल जाएगा। लोग इस तरीके से मजाक बनाने लगे। पंचों ने सुनकर मन ही मन कहा, भगवान ने हंसने का मौका दिया है, हंसेंगे नहीं। एक बूढ़े ने आकर खबर दी, रुदल सा बनिया भारी बतंगड़ आदमी है, कह रहा था पंचलाइट का पंपू जरा होशियारी से देना। अब रुदल सा का बनिया वो भी बतंगड़ बनाने में बहुत तेज है बातों का, तो वो क्या कह रहा है, कह रहा है कि आप पंचलाइट को पंपू जरा होशियारी से देना, और और ज़्यादा इन सब चीज़ों का मजाक बन रहा है। तो पंच भी कह रहे हैं कि हाँ, ये मजाक होने वाली तो बात ही है, लोगों को हंसने का मौका मिल गया है तो हंसेंगे ही ना। गुलरी काकी की बेटी मुनरी के मुंह में बार बार एक बात आकर मन में लौट जाती है। वह कैसे बोले? वह जानती है कि गोधन पंचलाइट जलाना जानता है, लेकिन गोधन का हुक्का पानी पंचायत से बंद है। मुनरी की माँ ने पंचायत में फरियाद की थी कि गोधन रोज उसकी बेटी को देखकर सनम सनम वाला सलीमा का गीत गाता है, हम तुमसे मोहब्बत करके सनम। पंचों की निगाह पर गोधन बहुत दिन से चढ़ा हुआ था। दूसरे दिन से आकर बसा है गोधन, दूसरे गांव से आकर बसा है गोधन, और अब तक टोले के पंचों को पान सुपारी खाने के लिए भी कुछ नहीं दिया, परवाह ही नहीं करता है। बस पंचों का मौका मिला, दस रुपये जुर्माना न देने से हुक्का पानी बंद। आज तक गोधन पंचायत से बाहर है, उससे कैसे कहा जाए, मुनरी उसका नाम कैसे ले, और उधर जाति से भी वो उतर चुका था। तो इसमें गुलरी काकी की बेटी है मुनरी, उसको पता था कि ये पंच लाइट को जलाना गोधन को ही आता है, लेकिन वो ये बात नहीं कह पा रही थी पंचों के सामने। क्यों? क्योंकि उसके बारे में गोधन को गांव से या गांव से उसका बहिष्कार किया गया था, उसको निकाल दिया गया था। क्यों? उसका हुक्का पानी सब पंचायत की तरफ से बंद कर दिया था, क्योंकि मुनरी की माँ ने गांव के पंचायत में यह उसकी शिकायत की थी कि वो उसकी बेटी को देखकर सनम सनम वाला गाना गाता है, तो इसके लिए उसको ये सज़ा दी गई थी। और वैसे भी गोधन तो आया था, दूसरे गांव से आकर बसा था, तो अब लोगों को या टोले के पंचों को पान सुपारी खाने के लिए यानी खर्चा पाने के लिए कुछ दिया नहीं, परवाह भी नहीं करता, इसीलिए पंचों को तो मौका मिल गया, दस रुपये उन उन्होंने जुर्माना लगा दिया और ना हुक्का पानी सब कुछ देना गोधन को बंद कर दिया। और आज गोधन पंचायत से बाहर है, तो मुनरी कैसे बोले कि गोधन को पंच लाइट जलाना आता है। मुनरी ने चालाकी से <clears throat> अपनी सहेली कनेली के कान में बात डाल दी। कनेली चिगो चिद चिन, ये कोडवर्ड जैसे हम यूज़ करते हैं वैसे ही यहाँ भी हो रहा है। कनेली मुस्कुराकर रह मुस्कुराकर रह गई। गोधन तो बंद है। मुनरी बोली, तू कह तो सरदार से। अब मुनरी अपनी सहेली कनेली के कान में बोल रही है कि गोधन को पेट्रोमैक्स पंच लाइट जलाना आता है, लेकिन कनेली भी मुस्कुराकर ही रह जाती है। वो बोलती है कि गोधन का तो हुक्का पानी बंद है, वो तो बाहर है। तो मुनरी कहती है कि एक बार आप सरदार से बोल कर तो देखो। गोधन जानता है पंचलाइट जलाना, कनेली बोली। अब कनेली बोल पड़ी, कौन मुनरी की फ्रेंड है ये, कि गोधन को पंच लाइट जलाना आता है। कौन गोधना जानता है जलाना, लेकिन सरदार ने दीवान की ओर देखा और दीवान ने पंचों की ओर। पंचों ने एकमत होकर हुक्का पानी बंद किया है। सलीमा का गीत गाकर आंख का इशारा मारने वाले गोधन से गांव भर के लोग नाराज थे। सरदार ने कहा, जाति की बंदिश क्या, जबकि जाति की इज्जत ही पानी में बही जा रही है, क्यों जी दीवान। अब ये लोग आपस में बात करने लगे कि गोधन जिसका हुक्का पानी बंद कराया था, तो सरदार ने कहा गोधन कौन, जिसके ऊपर ये आरोप लगा था कि वो गीत गाकर मुनरी को छेड़ता है। तो इन सभी चीज़ों से गांव के लोग नाराज़ होकर उसको उसका हुक्का पानी सब बंद करवा दिया गया था। तब सरदार ने कहा कि जब पूरी जाति ही की इज्जत को पानी में बहाया जा रहा है, मिल बह बह जा रहा है, तो फिर इससे कैसी बंदिश। गोधन को हमने बंदिश लगा कर रखा है या बंदिश में रखा है, और अगर उसको पंचलाइट जलाने नहीं देते हैं तो पूरे गांव की इज्जत मिट्टी में मिल जाएगी, तो ऐसे करने से क्या फ़ायदा, ये दीवान जी से कह रहे। तो दीवान ने क्या कहा कि ठीक है। पंचों ने भी एक स्वर में कहा, ठीक है, गोधन को खोल दिया जाए। सरदार ने छड़ीदार को भेजा। छड़ीदार वापस आकर बोला, गोधन आने को राजी नहीं हो रहा है, कहता है पंचों की क्या प्रतीत है, कोई कल काल कब्जा बिगड़ गया तो मुझे दंड जुर्माना भरना पड़ेगा। अब गोधन आने के लिए रेडी नहीं है। क्यों? क्योंकि वो कह रहा है कि पंचों का क्या भरोसा है, कल को अगर उससे कुछ बिगड़ गया, पंचलाइट बिगड़ गया तो फिर पंच और कहेंगे कि जुर्माना भरो, दंड के रूप में अब तुम्हें जुर्माना भरना पड़ेगा। छड़ीदार ने रोनी सूरत बनाकर कहा, किसी तरह गोधन को राजी करवाइए, नहीं तो कल से गांव में मुंह दिखाना मुश्किल हो जाएगा। गुलरी काकी बोली, जरा मैं देखूं कह के। गुलरी काकी उठकर गोधन के झोपड़े की ओर गई और गोधन को मना लाई। सभी के चेहरे पर नई आशा की रोशनी चमकी। गोधन चुपचाप पंचलाइट में तेल भरने लगा। सरदार की स्त्री ने पूजा की सामग्री के पास चक्कर काटती हुई बिल्ली को भगाया। कीर्तन मंडली का मुलगैन यानी नायक मुरछल के बालों को संवारने लगा। गोधन ने पूछा, स्पिरिट कहाँ है? बिना स्पिरिट के कैसे जलेगा? लो मजा, अब यह दूसरा बखेड़ा खड़ा हुआ। सभी ने मन ही मन सरदार, दीवान और पंचों की बुद्धि पर अविश्वास प्रकट किया। बिना बूझे समझे काम करते हैं वे लोग। उपस्थित जनसमूह में फिर मायूसी छा गई। लेकिन गोधन बड़ा होशियार लड़का है, बिना स्पिरिट के ही पंचलाइट जलाएगा। थोड़ा गरी का तेल ला दो। मुनरी दौड़ कर गई और एक मलसी यानी कटोरे में गरी का तेल ले आई। गोधन पंचलाइट में पंप देने लगा। पहले गोधन आने के लिए रेडी नहीं था, तैयार नहीं था। क्यों? क्योंकि उसका ये कहना था कि अगर मैं मेरे से कुछ गड़बड़ हो जाती है तो फिर से मुझे पंच दंड देंगे, जुर्माना भरना पड़ेगा। लेकिन छड़ीदार रोनी सूरत बनाकर कहता है कि किसी तरीके से गोधन को मनाओ और उसे लेकर आओ। तो गुलरी काकी बोलती है, जरा मैं मना कर देखती हूँ, मैं देखूँ तो कह के अगर वो मान जाए तो। और गुलरी काकी उसको मना कर ले आती है। सारे लोग, जैसे सरदार की स्त्री है वो पूजा की सामग्री के पास में बिल्ली चक्कर काट रही उसको भगाती है, कीर्तन मंडली तैयार है। लेकिन गोधन ने जैसे ही पूछा कि स्पिरिट यानी किरासिन का तेल वो कहाँ है, तो अब उसके बिना कैसे जलेगा ये, तो लो मज़ा, अब ये दूसरा बखेड़ा चालू हो गया। पहले तो था कि अब इसे जलाए कौन, और जब जलाने के लिए एक बंदा मिल गया तो अब दूसरा बखेड़ा ये हुआ कि अब स्पिरिट नहीं है। तो सारे लोग वहाँ के दीवान को, पंच को उलाहना देने लगे कि बिना सोचे समझे कुछ भी ले आते हैं, जबकि इन चीज़ों के बारे में इनको जानकारी नहीं है। उपस्थित लोगों में जितने भी लोग उपस्थित थे उन लोगों में फिर से मायूसी छा गई, लेकिन गोधन बहुत होशियार लड़का था। उसने कुछ न कुछ जुगाड़ लगाकर बोला, थोड़ा गरी का तेल यानी नारियल का तेल ला दो। मुनरी दौड़ कर गई और एक कटोरी में नारियल का तेल ले आई और गोधन पंच लाइट में नारियल का तेल डालकर पंप देने लगा। ये पंप यहाँ से देने का है। यहाँ ये एरिए में नारियल का तेल डालते हैं। ऐसे तो किरासिन का तेल यानी स्पिरिट डलता है, लेकिन उस समय नहीं था वो, तो गोधन ने उपाय लगाकर गिरी का तेल मंगाया। पंचलाइट की रेशमी थैली में धीरे धीरे रोशनी आने लगी। गोधन कभी मुंह से फूंकता, कभी पंचलाइट की चाबी घुमाता। ये रही इसकी चाबी। थोड़ी देर के बाद पंचलाइट से सनसनाहट की आवाज़ निकलने लगी और रोशनी बढ़ती गई। लोगों के दिल का मैल दूर हो गया और गोधन बड़ा काबिल लड़का है, ऐसे लोग कहने लगे। अंत में पंचलाइट की रोशनी से सारा टोली जगमगा उठी। जितनी भी सारी टोली थी वो जगमगा उठी। तो कीर्तनिया लोगों ने एक स्वर में महावीर स्वामी की जय ध्वनि के साथ कीर्तन शुरू कर दिया। पंचलाइट की रोशनी में सभी के मुस्कुराते हुए चेहरे स्पष्ट हो गए। गोधन ने सबका दिल जीत लिया। मुनरी ने हसरत भरी निगाह से गोधन की ओर देखा। आंखें चार हुई और आंखों ही आंखों में बात हुई। कहा सुना माफ़ करना, मेरा क्या कसूर। सरदार ने गोधन को बहुत प्यार से पास बुलाकर कहा, तुमने जाति की इज्जत रखी है, तुम्हारा सात खून माफ, खूब गाओ सलीमा का गाना। अब पंच लाइट में पंप देने लगा जैसे ही गोधन, वैसे ही धीरे धीरे रोशनी आने लगी। कभी वो चाबी घुमाता, कभी वो पंप देता। धीरे धीरे रोशनी आते आते अचानक से पंच लाइट से सनसनाहट की आवाज़ निकलने लगी और रोशनी बढ़ गई और सारे लोगों को, सारे लोगों के दिल का मैल दूर हो गया कि गोधन तो बड़ा काबिल लड़का है, बड़ा ही होशियार है। सारी टोली में ढिबरी तक नहीं जला था। जैसे ही पेट्रोमैक्स पंच लाइट जला, वैसे ही पूरा टोली जगमगा उठा और कीर्तनिया मंडली जो आई थी उसने कीर्तन करना स्टार्ट कर दिया। पंचलाइट की रोशनी से सभी लोगों के चेहरे मुस्कुराने लगे। सभी लोगों का दिल गोधन ने जीत लिया और मुनरी ने भी बड़ी ही प्यार भरी निगाहों से गोधन की ओर देखा। दोनों में आंखें चार हुई, आंखों आंखों में ही बात हुई। कहा सुना सब माफ़ करना, मेरा क्या कसूर, ऐसा मुनरी ने कहा। सरदार ने भी गोधन को बुलाया और उन उसने कहा कि तुमने जाति की इज्जत रख ली, तुमने गांव की इज्जत बचा ली, तुम्हारा सात गुण माफ़ हो गया, तुम्हारा सात खून माफ़ हो गया, अब खूब गाओ सलीमा का गाना, जो वो मुनरी के लिए गाता था।
गुलरी काकी बोली, आज रात मेरे घर खाना गोधन। गोधन ने फिर एक बार मुनरी की ओर देखा। मुनरी की पलकें झुक गई। कीर्तनिया लोगों ने एक कीर्तन समाप्त कर जय ध्वनि की जय घोष की, जय हो जय हो। पंचलाइट के प्रकाश में पेड़ पौधे का पत्ता पत्ता पुलकित हो रहा था। पंचलाइट जल चुका था और जो पौधे थे उसके पत्ते पत्ते में प्रकाश की किरण पड़ रही थी। तो कैसे हमने देखा इस चैप्टर में कि हमारे गांव में जो अभी भी जाति पाति टोले मोहल्ले के नाम पर इज्जत की शान बखारने की परंपरा है, लोग अपने ही बारे में बहुत बड़ाई करते हैं। तो इस कहानी में हमने महतो टोले की इज्जत की रक्षा करने के लिए समाज से निकाल दिया गया था गोधन को, फिर भी उसे क्षमा कर दिया गया और उसको टोली में वापस ले लिया गया और उसके सात खून भी किस प्रकार से माफ़ कर दिए गए। तो इस प्रकार से ये चैप्टर समाप्त होता है। उम्मीद है आपको ये चैप्टर समझ में आया होगा। तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक करना, सब्सक्राइब करना, कमेंट करना ना भूलें। Thank you.